तो रक्त बिकार या फोड़ा फुंसी शरीर में कभी नहीं होगा एक साफता हमें फोड़ा फुंसी भी अराम मिलेगा और यह जो अवजदी है रक्त सोधक है किसी तरह का रक्त में बिकार है सभी में काम करेगा और यह अवजदी कुछ दिन तक सेवन करने से बलड को सुध कर देता है। डाक्टर बिरंद्र आपका स्वागत करता हूं गिरंद्र अरविदा चाइनल पर मैं आपको आज एक जोग बतला रहा हूं रक्त सुधक मुंडी 50 ग्राम धनिया 50 ग्राम मेहदी का भीज 50 ग्राम नीम का पूल 50 ग्राम यह आउस्दी को लेकर चूर्म बना ले और के बाद अगर यह आउस्दी गीला है तो उसको एक दूरोज धूप में सुखा कर चूर्म बना ले और चूर्म बना कर चारोव आउस्दी को एक सिसे के पात्र में रख दे और सुबह पहर आपको 800 ग्राम चूर्म को पानी में डाल दे दिन वर्त खुलने के लिए संधिया क मैस्व कर और उसको चानकर पीचा और फिर शंधिया को 28 ग्राम चूर्म डाले और फिर रात्भर धब्र फुलने के लिए छोड़ दे सुबह प्रता उठने के बाद उसको पूरा मल के और चान ले और उसको पी है तो रक्त बिक्यार या खोड़ापू सीे शरीर में कभी नह काम मिलेगा और यह जो अवजदी है रक्त सोधक है इसी तरह का रक्त में विकार है सभी में काम करेगा और यह वजदी कुछ दिल तक सेवन करने से बलड को सुध कर देता है और इस वीडियो देखने के लिए आपको मैं धनबात दे रहा हूं जय धनवंत्री जय आरवेद